नमस्कार, उत्तराखंड की खबरों के संगम अपना उत्तराखंड में आपका स्वागत है। मैं हूं आपके साथ कावेंद्र चौहान। खबरों की ओर रुख करेंगे। उत्तराखंड के बड़े नेता हरक सिंह रावत को हाथ का साथ मिल गया है। उन्होंने कांग्रेस पार्टी ज्वाइन कर ली है। हरक सिंह रावत ने इसके बाद हरीश रावत से मुलाकात की। हरक सिंह रावत कांग्रेस के वॉर रूम 15 जीआरपी में पहुंचे थे। इस दौरान वॉर रूम में प्रियंका गांधी, हरीश रावत, गणेश गोदियाल, प्रीतम सिंह, देवेंद्र यादव और दीपिका पांडे सिंह मौजूद थे। हरक सिंह रावत ने कांग्रेस की सदस्यता लेने से पहले इन नेताओं से मुलाकात की। हरक सिंह रावत ने इस दौरान कहा कि जब 10 मार्च को कांग्रेस पूर्ण बहुमत से जीतेगी तो ये मेरी माफी होगी। बीजेपी ने मुझे यूज एंड थ्रो समझा, मुझे बहुत परेशानी हुई थी। जैसा मैंने वादा किया था, मैंने गृह मंत्री अमित शाह के साथ अपनी दोस्ती आखिरी क्षण तक नहीं तोड़ी। काशीपुर में आम आदमी पार्टी ने अपने चुनाव कार्यालय का उद्घाटन करते हुए शंखनाद फूंक दिया है। इस दौरान काशीपुर के रामनगर रोड स्थित खोले गए चुनाव कार्यालय में आपके स्थानीय विधायक प्रत्याशी दीपक बाली और जिलाध्यक्ष मुकेश चावला समेत तमाम नेताओं ने मंत्रोच्चारण और पूजा पाठ कर उद्घाटन किया। वहीं मीडिया से बात करते हुए आप प्रत्याशी दीपक बाली ने दावा किया कि इस बार काशीपुर के साथ साथ पूरे प्रदेश में आम आदमी पार्टी की लहर है और जनता बीजेपी कांग्रेस दोनों ही पार्टियों से ऊब चुकी है।
नहीं, रणनीति तो जो पहले से चल रही है, जनता के बीच में जाना, आम आदमी पार्टी का एक एक कार्यकर्ता प्रदेश भर में जा रहा है। काशीपुर में भी हमारी महिला कार्यकर्ताएं, हमारे युवा कार्यकर्ता, सब लोग अपने अपने मोर्चों के साथ अपनी अपनी टीम बनाकर काशीपुर शहर में विभिन्न विभिन्न जगहों पर जा रहे हैं, लोगों से मिल रहे हैं और अपनी नीतियां जो पार्टी की हैं उन तक पहुंचा रहे हैं। तो बस वही रणनीति है, जनता के बीच में रहना और अपनी बात तक, बात को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक पहुंचाना।
उत्तराखंड विधानसभा चुनाव को अब कुछ ही समय बचा है। ऐसे में गैरसैंण की जनता अपने विधायक के काम से कितना संतुष्ट है, इसको जानने के लिए कर्णप्रयाग से हमारे संवाददाता सुरेंद्र धनेत्रा ने गैरसैंण की जनता की राय जानी। इस दौरान क्या कह रही है वहां की जनता, ये रिपोर्ट देखिए।
इंडिया की टीम कर्णप्रयाग विधानसभा के गैरसैंण में मौजूद हैं और गैरसैंण में हम जनता के बीच हैं और यहाँ पे हम जनता से जानना चाहेंगे कि वर्तमान जो आपने वर्तमान विधायक रहे उन, उनके कार्यकाल में कितना विकास इस गैरसैंण और विधानसभा कर्णप्रयाग का हुआ और जो 20 साल का जो ये राज्य बने हुए हैं, इस 20 सालों में क्या क्या विकास हुए। तो हम यहाँ के लोगों से जान लेते हैं कि यहाँ पे जो निवर्तमान विधायक है उनके कार्यकाल में कितना विकास कार्य यहाँ विधानसभा के गैरसैंण क्षेत्र में हुआ है। तो हम आप इसे जानना चाहेंगे। सर, आपका नाम और आप क्या कहना चाहेंगे?
मैं रामचंद्र गौड़, मैं भाजपा का कार्यकर्ता हूँ।
जी।
तो क्या कहना चाहेंगे आपके आपके विधायक ने इसमें जो है कर्णप्रयाग विधानसभा में क्या विकास कार्य किए और जो जो उन्होंने क्या क्या कुछ कहना चाहेंगे?
नहीं, हमारे विधायक का कार्यकाल सामान्य रहा, कोई बहुत ज़्यादा प्रगति नहीं हो पाई और उसका कारण क्या रहा होगा ये तो विधायक ही जानते हैं। लेकिन सरकार के द्वारा भारतीय जनता पार्टी ने इस क्षेत्र के लिए बहुत कुछ किया है। यहाँ से पहले से प्रस्तावित जितनी सड़कें थी सबको पीएमजीएसवाई में डाल के, कहीं भारत माला में वो करके ट्रांसफ़र करके सारी सड़कों का निर्माण करवाया है। पेयजल का, पेयजल तो सभी जानते हैं कि एक रुपये में कनेक्शन मिल रहा है। आयुष्मान कार्ड इस सरकार का रहा, गैरसैंण में स्टेडियम इस सरकार का काम रहा। ये सारे प्रस्तावित कार्य थे जिनको कि भाजपा सरकार ने बहुत तीव्रता के साथ किया। और गैरसैंण में जो मूलभूत असुविधा थी पानी की, उस पानी के लिए झील का निर्माण के लिए प्रस्तावित करना, उसका प्रस्ताव बनाना और उसके लिए धन की व्यवस्था करना, ये सारी व्यवस्थाएं, और आज वो झील जो है पूर्ण रूप से उसकी बनने की तैयारी में वो है। तो।
जिस ढंग से गैरसैंण राजधानी की भावनाएं, जनता की भावनाएं थी, जो आंदोलनकारियों की मूल रूप से भावनाएं थी, सरकार ने यहाँ पे ग्रीष्मकालीन राजधानी तो बनाई, लेकिन वो राजधानी आज ग्रीष्म ग्रीष्मकालीन राजधानी से लोग संतुष्ट नहीं हैं। तो आप क्या कहना चाहेंगे उस विषय में?
मैं वीरेंद्र टमटा, भारतीय जनता पार्टी का प्रदेश सदस्य। ग्रीष्मकालीन राजधानी बनाई गई और उस ग्रीष्मकालीन राजधानी अब हम दोबारा 2022 में फतेह होंगे और उस, उस पर पूर्ण कार्य करेंगे। भारतीय जनता की सोच गैरसैंण के लिए 2000 जब रा, अलग राज्य बना तब माननीय अटल बिहारी वाजपेयी जी के द्वारा ये राज्य के लिए पैकेज दिया गया और उस पैकेज से ग्रीष्मकालीन राजधानी जो भवन बना है वो हमारे सरकार द्वारा जो पैकेज दिया गया था वो खर्च हुआ।
सभा के अंतर्गत जो आपके निवर्तमान विधायक हैं, उन विधायक ने विकास कार्य कितने किए?
मैं माननीय विधायक जी के संबंध में तो मुझे तो लगता है कि वो जनता बताएगी और मैं इस पर टिप्पणी नहीं करना चाहता।
यहाँ पर इतनी परेशानी है पेयजल की कि बहुत ही दिक्कत है और पाँच सालों में कुछ नहीं है। रहा राजधानी का सवाल, ग्रीष्मकालीन राजधानी की घोषणा हो गई, लेकिन आज यहाँ एक ईंट तक नहीं लगी और यहाँ पर कोई सचिव सेक्रेटरी तक नहीं बैठाया गया। और जो कि आज यहाँ पर दुनिया भर की परेशानी, चाहे हॉस्पिटल से लेकर चाहे वो जो है टीचरों की प्रॉब्लम है, बेरोजगारी का मुद्दा है, इन पाँच सालों के अंदर सरकार विफल रही है।
समस्या है यहाँ पे एक और हमारे साथ हैं सर, आपका नाम जानना चाहूँगा और आपसे पूछना चाहूँगा मैं कि इन पाँच सालों में भाजपा सरकार ने आपके कर्णप्रयाग विधानसभा में कितना विकास किया है, जो निवर्तमान विधायक हैं उनके द्वारा कितने विकास कार्य किए गए और राजधा-, अस्थायी राजधानी को लेकर क्या कहेंगे आप?
मेरा नाम दिनेश गौड़, मैं संयोजक हूँ आपदा प्रबंधन समिति चमोली का।
भारतीय जनता पार्टी हमेशा उन वीर शहीदों को जिन्होंने उत्तराखंड राज्य बनाया था उनको नमन करते हुए गैरसैंण को लेकर जो परिकल्पना की है और भारतीय जनता पार्टी आज उसके अनुरूप कार्य कर रही है। और ये तो विरोधियों के काम होते हैं, खिरसाई बिल्ली खंबा नोचे, हम कुछ बोल नहीं सकते हैं, लेकिन भारतीय जनता पार्टी का कार्यकर्ता सदैव, उसका कोई भी प्रत्याशी हो, उसका कोई भी नेता हो, वो जनता के बीच में जुड़ा रहता है और हमेशा सतत कार्य करता है, जिसका परिणाम आज वो विश्व की नंबर एक पार्टी है। ज़्यादा ना बोलते हुए मैं इतना ही कहूँगा, संपूर्ण विकास की ओर अगर इस प्रदेश को कोई ले जा सकता है तो वो भारतीय जनता पार्टी ले जा सकती है।
विपक्ष आरोप लगा रहा है कि जो यहाँ पर झील का उद्घाटन आ, सरकार के द्वारा किया गया उसको उस झील में पा, पानी की व्यवस्था नहीं की गई और जिस ढंग से विपक्ष ये भी आरोप लगा रहा है कि निवर्तमान जो विधायक हैं उनके कार्यकाल में कोई ज़्यादा कार्य विकास कार्य नहीं हुए, तो उस पर क्या कहेंगे आप?
मैं बताना चाह रहा हूँ, पूर्व में कह चुका हूँ, ये जानकारी अधूरी जुटाते हैं, इनको पता नहीं है, ये संबंधित विभाग में जाके देखें कि उसकी डीपीआर तैयार हो चुकी है, उसमें कई फॉर्मेलिटियाँ होती हैं, वो फॉर्मेलिटियाँ अब जाके पूरी हुई है। उसकी एनओसी की मांग थी, वो कंप्लीट हुई है, डीपीआर तैयार होगी, वित्त की व्यवस्था होगी और काम शुरू होगा। आचार संहिता के बाद तुरंत उस पर काम होने वाला।
एक सज्जन हमारे साथ हैं। सर, मैं आपका नाम जानने के बाद आपसे जानना चाहूँगा कि आपके कर्णप्रयाग विधानसभा में आज तक प्रतिनिधि जनप्रतिनिधियों ने कितना विकास कार्य किया और जहाँ जो राजधानी का मसला है, जो उत्तराखंड के आंदोलनकारियों के शहीदों की जो जन भावनाओं की जो राजधानी अस्थायी राजधानी थी, इन दो मसलों पर आपका क्या कहना है?
मेरा नाम एल पी सती, पूर्व प्रधानाचार्य, और मैं 40 साल राजकीय सेवा में कार्य किया है। उसके बाद मैंने भारतीय जनता पार्टी ज्वाइन की है और मैं एक भारतीय जनता पार्टी का जिला बुद्धिजीवी प्रकोष्ठ का संयोजक भी हूँ।
बीजेपी की ओर से आने वाले विधानसभा चुनाव को लेकर सूची जारी कर दी गई है, जिसमें पौड़ी विधानसभा सीट से राजकुमार पौड़ी को प्रत्याशी चुना गया है, जिसके बाद समर्थकों ने पौड़ी के मुख्य बस अड्डे से खुशी मनाते हुए पौड़ी शहर का दौरा किया। साथ ही पार्टी कार्यालय में मिठाई बांटकर खुशी जताई है।
प्रथम आपके चैनल का आभार व्यक्त करता हूँ कि आपने मुझे ये पूछा है। मैं आज अपनी भारतीय जनता पार्टी का जो हमारा प्रदेश नेतृत्व है और केंद्रीय राष्ट्रीय नेतृत्व है, उसका दिल की गहराई से आभार व्यक्त करता हूँ कि पार्टी ने मुझे इस काबिल समझा कि मैं भारतीय जनता पार्टी के लिए पौड़ी विधानसभा से प्रत्याशी बन सकता हूँ।
बहुत बहुत खुशी है हमको तो भारतीय जनता पार्टी से खुशी है। हम पुल से तो बाहर नहीं जा सकते थे। हमने कहा था कि जो भी जिसको भी मिलेगा, जिस व्यक्ति को भी मिलेगा, लेकिन हम विशेषतर हम पूरी जी के लिए साथ में थे, साथ में रहेंगे और आगे भी उनका आशीर्वाद बना रहेगा। और जो परिवर्तन हम महिलाओं का चाह रहे थे वो जरूर करेंगे। जो हमारा विकास और बिजली पानी जो भी है हमारा, वो अगर धरातल पर कर देंगे तो मैं बार बार उनको आशीर्वाद देती रहूंगी कंडोलिया देवता से।
चमोली में बीजेपी हाईकमान ने एक बार फिर से बद्रीनाथ विधानसभा से सिटिंग विधायक महेंद्र भट्ट पर दांव खेला है। उन्हें टिकट मिलने के बाद से बधाई देने वालों का तांता लग गया। कार्यकर्ताओं ने कहा कि महेंद्र भट्ट को टिकट मिलने से बीजेपी कार्यकर्ताओं में ऊर्जा का संचार हुआ है। निश्चित ही बीजेपी इस सीट से जीत दर्ज करेगी।
विशाल की असीम कृपा है और मैं देश के माननीय प्रधानमंत्री नरेंद्र भाई मोदी जी का, अपने राष्ट्रीय अध्यक्ष अमित शाह जी का, अपने प्रदेश के मुख्यमंत्री पुष्कर धामी जी का, अपने प्रदेश के अध्यक्ष मदन कौशिक का हृदय आभार व्यक्त करता हूँ कि उन्होंने मुझे पुनः इस दूरस्थ क्षेत्र की सेवा करने का भारतीय जनता पार्टी के प्रत्याशी के रूप में मुझे अवसर प्रदान किया है। मैं हृदय से अपने नेतृत्व का आभार व्यक्त करता हूँ और मुझे पूरी उम्मीद है कार्यकर्ताओं के बल पर ही हम लोग हमेशा चुनाव जीतते आए हैं। इस बार कार्यकर्ताओं की टीम प्रत्येक गांव-गांव और हर कस्बे में प्रदेश सरकार की केंद्र की उपलब्धियों को लेकर हम लोग क्षेत्र में जाएंगे और पुनः पिछली बार से ज़्यादा मतों से भारतीय जनता पार्टी बद्रीनाथ विधानसभा में चुनाव जीतेगी।
काशीपुर में पिछले चार बार से बीजेपी विधायक रहे हरभजन सिंह चीमा के बेटे त्रिलोक सिंह चीमा को पार्टी हाईकमान ने विश्वास जताते हुए काशीपुर से अपना प्रत्याशी बनाया है, जिसके बाद टिकट मिलते ही त्रिलोक सिंह चीमा ने मीडिया के सामने आते हुए कहा है कि पार्टी उम्मीदों को पूरा करूंगा।
मेरे पिताजी ने 20 साल काशीपुर के लिए कार्य किया है, ईमानदारी से किया है। मैं कोशिश करूंगा कि उन्हीं के कदमों के ऊपर ईमानदारी से जनता के बीच में रह के उनका एक लीडर ना बन के, एक, क्योंकि मुझे कोई लीडर, कोई मिनिस्टर, कोई इन चीज़ों का कोई लालच नहीं है। मैंने जनता के बीच में एक दोस्त, एक भाई, एक बुजुर्गों का एक बच्चा बन के उनके साथ रह के उनके साथ मिलजुल के काम काशीपुर की तरक्की के लिए करना है। भारतीय जनता काशीपुर की जो जनता है उस वो हमेशा भारतीय जनता पार्टी के साथ है। कमल का फूल से काशीपुर की जनता प्यार करती है और मुझे वैसा विश्वास है जनता पे कि आगे ऐसे ही जैसे पीछे कमल का फूल खिलता रहेगा, आगे भी खिलता रहेगा।
ऋषिकेश में नरेंद्र नगर विधानसभा सीट पर कैबिनेट मंत्री सुबोध उनियाल को दूसरी बार बीजेपी से टिकट मिलने पर फिर से बीजेपी नेता ओम गोपाल रावत बिफर गए। उन्होंने अपने पहले से ही जारी घोषणा के अनुसार चुनाव लड़ने का ऐलान तो किया ही, साथ ही बीजेपी को छोड़ कांग्रेस में शामिल होने की बात भी कह दी है। ओम गोपाल रावत ने बातचीत में साफ कहा कि भले ही उन्होंने 2017 में निर्दलीय चुनाव लड़ा हो, लेकिन उन्होंने कभी भी बीजेपी का विरोध नहीं किया।
भारतीय जनता पार्टी जी का, भारतीय जनता पार्टी का चरित्र जो है दिख गया है। इनको सिर्फ सत्ता चाहिए। कोई भी विचारधारा जब इधर आ जाती है तो इनको वो अच्छी लगने लग जाती है। और जो अपने लोग हैं, जो इनके लिए हमेशा काम करते रहे हैं, इनके लिए हमेशा दरियां बिछाते रहे हैं, इनको दो सीट से जो है 300 से ज़्यादा सीट इनको पार्लियामेंट में दी है। यहाँ जो है दो तिहाई बहुमत जो है उत्तराखंड में दिया, उस विचारधारा से इनको कोई लेना देना नहीं है। तो फिर हमने भी कोई ठेका नहीं ले रखा कि हमेशा हम लोग भी सिद्धांतवादी बन जाए। जब इनका कोई सिद्धांत नहीं है तो हमारे काहे के सिद्धांत। तो अब मैं अपनी पूरी जो हमारी पूरी यूथ है, पूरी हमारी नरेंद्र नगर विधानसभा का है कि उन्होंने भी ये मन बना दिया है कि हमको भी इस विचारधारा की तिलांजलि देनी है। आज मैं भी जो है पार्टी बदलने के लिए जो है पहली बार मजबूर हुआ हूँ। दूसरी विचारधारा में जाने के लिए अब मैं जो है कांग्रेस पार्टी की ओर मैं जा रहा हूँ।
गदरपुर विधानसभा के बीजेपी के प्रत्याशी अरविंद पांडे की घोषणा होने के बाद क्षेत्र में चुनावी सरगर्मियाँ तेज हो गई हैं। नगर पंचायत अध्यक्ष सीमा सरकार के निवास पर एक बैठक युवा प्रवासी प्रभारी गदरपुर विधानसभा प्रदेश युवा मंत्री मोर्चा के नेतृत्व में एक बैठक का आयोजन किया गया। बैठक में नगर पंचायत के सभासद और बीजेपी के स्थानीय नेता उपस्थित रहे।
अभी आगामी चौदह फरवरी को उत्तराखंड में चुनाव है और भारतीय जनता पार्टी का कार्यकर्ता चुनाव को एक उत्सव के रूप में लेता है और उत्सव में परिवार के सब लोग इकट्ठा होते हैं, योजना बनाते हैं किस प्रकार से उत्सव को अच्छे तरीके से मनाया जाए। और इस चुनावी उत्सव में भी भारतीय जनता पार्टी के कैंडिडेट डिक्लेयर हो गए हैं माननीय अरविंद पांडे जी। किस प्रकार से अरविंद पांडे जी ज़्यादा से ज़्यादा वोटों से लगातार पांचवी बार जीतकर पुनः उत्तराखंड की सबसे बड़ी पंचायत विधानसभा में पहुंचकर गदरपुर का प्रतिनिधित्व करें और हम सब की क्या भूमिका उसमें हो सकती है, वो योजना हम सबने यहाँ बैठकर बनाई। देखिए, आपने अपने प्रश्न में ही उस बात का उत्तर दे दिया है। माननीय अरविंद पांडे जी हमारे कैंडिडेट हैं, वो कभी हारे नहीं है और आने वाले चुनाव में भी भारी वोटों से गदरपुर की जनता उनको विधानसभा में भेजने का काम करेगी। रही आपने जो मिथक बताया, एक मिथक है कि उत्तराखंड का शिक्षा मंत्री कभी चुनाव नहीं जीतता है, तो भारतीय जनता पार्टी ने देश भर में अनेक इस प्रकार के मिथ, ऐसे मिथकों को तोड़ा है।
हमारे यहाँ के क्षेत्र के विधायक को ही पार्टी ने टिकट दिया है माननीय अरविंद पांडे को। तो इस बारे में जो है हमारे ऑब्जर्वर यहाँ पे आए हैं हरियाणा से, उन्होंने बैठक लिया और हमने उनको ये बात कही है कि माननीय मंत्री जी ने, माननीय पांडे जी ने हमारे क्षेत्र में छोटी मोटी जो समस्या था उसका उन्होंने समाधान किया है। और ख़ासकर मैं बंगाली समाज से आता हूँ और बंगाली समाज की बहुत पुरानी एक मांग थी तो जाति प्रमाण पत्र में जो है बांग्लादेशी ऑब्लिक पाकिस्तानी लिख के आता था। उस एक हमारे छात्रों के साथ एक बहुत ही धोखा होता था, उनका अभिशाप था, एक गाली था बंगाली समाज के साथ। उसको जो है उन्होंने विधानसभा में पास करा के हमारे समाज को एक तोहफा दिया है और हमारे जाति प्रमाण पत्र में सामान्य रूप से जाति लिखा आता है और ये हमारे लिए जो कलंक था उस कलंक को दूर करने का काम हमारे पांडे जी ने किया।
लालकुआं विधानसभा चुनाव के लिए नामांकन के पहले दिन भाकपा माले प्रत्याशी बहादुर सिंह जग्गी ने नामांकन किया। नामांकन के दौरान तहसील परिसर में सुरक्षा के पुख्ता इंतजाम रहे। परिसर में भारी पुलिस बल तैनात रही। वहीं तहसील गेट पर हर आने जाने वाले व्यक्ति की कोविड बचाव को लेकर थर्मल स्क्रीनिंग की गई और लोगों के हाथों को सैनिटाइजर भी किया गया है। वहीं प्रशासन ने प्रत्याशियों के साथ उनके दो प्रस्तावकों को ही अंदर जाने की अनुमति दी। वहीं कोविड नियमों का पालन करते हुए अपना नामांकन करने के बाद भाकपा माले प्रत्याशी बहादुर सिंह जग्गी ने कहा कि लालकुआं की जनता बदलाव चाहती है। भाकपा माले हमेशा जनता की लड़ाई लड़ती रही है। इस चुनाव में किसानों की लड़ाई अहम मुद्दा है।
नामांकन किया है वो चुनाव आयोग के गाइडलाइन के अनुसार हमने नामांकन यहाँ पर किया और कोविड नियमों का पालन करते हुए और इक्यावन वर्षों से जनसंघर्षों में उन्नीस सौ इकहत्तर से लेकर अब तक लाल झंडे के तहत जनता के सवालों को लेकर इस विधानसभा और तराई भाबर पहाड़ के और ख़ासकर इस विधानसभा के जो है भूमिहीनों, किसानों, मजदूरों, बेरोजगारों, तमाम नौजवानों, मेहनत कशों की लड़ाई को इक्यावन वर्षों से लाल झंडे के नेतृत्व में लड़ा है और आगे भी अब मतदाताओं ने, इस विधानसभा क्षेत्र के मतदाताओं ने जिताकर भेजा तो निश्चित अब विधानसभा के अंदर जनता के सवालों पर जो है लड़ूंगा और जिस तरह से आ, खेत खलिहानों से लेकर और तमाम कल कारखानों से लेकर और सड़कों से लेकर इस संघर्ष को इक्यावन वर्षों से यहाँ तक पहुँचाया है।
उत्तराखंड में विधानसभा चुनाव नजदीक है, ऐसे में तमाम पार्टियाँ जनता को साधने में जुट गई हैं। ऐसे में आने वाले विधानसभा चुनाव को लेकर खानपुर से बीएसपी प्रत्याशी चौधरी रविंद्र पनियाल की क्या तैयारी है, इसको लेकर चौधरी रविंद्र पनियाल से खास बातचीत की हमारे संवाददाता ने। इस रिपोर्ट को देखिए।
किस तरह से जो आपका प्रचार प्रसार है, क्योंकि चुनाव आयोग के द्वारा मीटिंग या कोई जनसभा का भी प्रतिबंध लगा है, तो इस तरह में किस तरह से रविंद्र जी अपना प्रचार प्रसार करेंगे और क्षेत्र की जनता को क्या जो उनके विचार हैं, जो क्षेत्र पिछड़ा हुआ है उसमें इनकी क्या क्षेत्र के लिए क्या नई चुनौतियां हैं जिनको इनको पूरा भी करना होगा, जानना चाहेंगे रविंद्र जी से। रविंद्र जी, आपके लिए क्षेत्र में बहुत काफ़ी चुनौतियां हैं, आप किस तरह से जो चुनाव में उतरे हैं, क्या लोगों की जो समस्या उनको किस तरह से पूरा किया जाएगा? जी रविंद्र जी।
सबसे पहले तो मैं आपके चैनल का धन्यवाद करता हूँ। और रही बात आपने इलेक्शन की बताई कि इलेक्शन में आपको बहुत चुनौतियाँ हैं। चुनौतियाँ तो थी, लेकिन वो तो मेरे सामने जो कैंडिडेट था वही कहीं अपना महिला के कंधे पर राइफल धरकर बंदूक चलानी चाह रहा है। तो ऐसा है, उसमें मैं मानता हूँ कि कैंडिडेट जब पहले से ही आपके बहुजन समाज पार्टी के प्रत्याशी घोषित होने से ही विचलित हो चुके थे, तो आज चुनाव में कुछ रह नहीं रहा। चुनाव का प्रचार तो हमने पिछले छः महीने से लगातार डोर टू डोर का शुरू किया था और हम लोगों ने मेडिकल कैंप भी लगाए क्षेत्र में, अपने जो लोगों के सुख दुख में काम आए उनका भी हमारे पे एक बहुत बड़ा लोगों का सहानुभूति और लोगों का प्यार देखने को मिला है। क्षेत्र में समस्याएं तो बहुत, शिक्षा की, चिकित्सा की, इतने बुरी स्थिति में कि खाज की दवाई भी ये लोग अपने आप में पैसे के अभाव में, आर्थिक स्थिति की तंगी में नहीं ले पाए, तो उससे पूरे शरीर में शरीर गलने के कगार पर। तो ऐसे उसमें हम लोग देखा कि हमारा जो क्षेत्र है ये बड़ा दबा कुचला, शोषित, पीड़ित और बड़े अपने आप में बाहुबली विधायक, दबंगई विधायक, कम से कम इलाज का तो हम लोगों को सबको राइट है कि हम जिस क्षेत्र में रहते हैं तो उसमें जब हम अपने बच्चों का अच्छा इलाज कराते हैं तो पूरे विधानसभा के क्षेत्र के बच्चे भी हमारे बच्चे हैं, उनको भी हम अच्छा इलाज की सुविधा दें, इस पर प्रयास तो करना चाहिए।
रविंद्र जी, आपसे जानना चाहेंगे, जैसे खानपुर विधानसभा में बेरोजगारी की बहुत बड़ी समस्या है, बेरोजगारी है जो जैसे कहते हैं कि सिडकुल आ रहा है, पहले भी चैंपियन साहब ने कहा था कि सिडकुल आ चुका है, फिर उसके बाद कहा कि सिडकुल चला गया, अब फिर ये चुनावी फंडा है कि जिस कहा गया है कि सिडकुल को दोबारा वापसी लगा, इसमें क्या कहना चाहेंगे?
देखिए, हम लोग एक राजनीति में हम लोगों को एक लंबा समय हो चुका है और ये हमने पहली बार यहाँ देखा कि बेरोजगारी का जो आलम है, इतने बड़े बड़े प्लांट यहाँ लगे, अगर यहाँ के जनप्रतिनिधि जाग जाते तो इस क्षेत्र में किसी घर में कोई बच्चा बेरोजगार ना मिलता। जब यहाँ के लोगों को सत्तर प्रतिशत रोजगार फैक्ट्रियों के नॉर्म्स में है, कानून में है, तो सत्तर परसेंट बच्चा अगर यहाँ का होता तो उसमें उन बच्चों को बेरोजगारी का जो आप लोग बता रहे हो वो तो ढूंढ ढूंढ कर लाने पड़ते कि कोई घर में बेरोजगार तो नहीं है। बहुत बड़ी संख्या में इतनी फैक्ट्रियाँ लगी हैं कि उनमें कई हज़ार बच्चे यहाँ कार्यरत हैं और उन बच्चों को जो लगे हैं उनका भी जिस हाल में लगे वो मेरे से ज़्यादा अच्छी आप जानते हैं।
जो और भी प्रत्याशी हैं और बसपा के प्रत्याशी चौधरी रविंद्र सिंह जी भी हैं, आप डोर टू डोर घूम भी रहे हैं, तो क्षेत्र की जनता उसका कितना सहयोग आपको मिल पा रहा है? जी,
सबसे पहले तो हम आपके चैनल को धन्यवाद देने का काम करेंगे, क्योंकि आपने जनता की बात जानने की बात कोशिश की। मेरा नाम तेज सिंह राणा है, मैं ठाकुर समाज से हूँ, मेरा गांव ढंडेरा है। मैं ढंडेरा गांव से और मोहनपुरा, भंगेड़ी, नगड़ा गांव की स्थिति आपको बताता हूँ कि रविंदर जी की जो ढंडेरा फाटक पार करने का गांव में पड़ते हैं, वहीं से इनका स्वागत शुरू हो जाता है। और इस बार जनता में बच्चे बच्चे के मुंह पर रविंद्र पंजाल जी का नाम चढ़ा हुआ है। पार्टी बहुजन समाज पार्टी से उन्हें टिकट मिला है। बहुजन समाज पार्टी के साथ ऐसी समाज तो जुका तो है ही, उसके बाद जो ठाकुर समाज, जाट समाज, गुज्जर समाज, जितना भी पर्वत क्षेत्र का लोग है, इनके साथ कंधे से कंधा मिलाकर इस बार इन्हें जिताकर भेजने का काम करेंगे। दूसरा, मैं इन्हें जानता हूँ इनकी कार्यशैली को, क्योंकि जब जिला पंचायत, जिला कोऑपरेटिव के चेयरमैन रहे तब यहाँ पर बाढ़ आ चुकी थी, तब ये विधायक नहीं थे। वो मौजूदा विधायक की विधानसभा में इन्होंने भूस नाज अपने पैसे से पूछवाने का काम किया था। और मैं इनके साथ जन देख रहा हूँ स्थिति को जाकर कि इतनी माली हालत है, उस विधायक को चुनाव लड़ना ही नहीं चाहिए, क्योंकि जिस हालात से वो यहाँ की जनता जूझ रही है उसे तो घर बैठ जाना चाहिए। राजा कहने का भी और विधायक कहने का भी उसे अधिकार नहीं होना चाहिए।
तो जानना चाहेंगे हमारे साथ में और भी हैं राजकुमार जी, आपसे भी जानना चाहेंगे कि आप भी काफ़ी लंबे समय से क्षेत्र में घूमते हैं और राजनीति भी करते हैं, आप जिस तरह से क्षेत्र में घूम रहे हैं, क्या जो बसपा प्रत्याशी है रविंद्र चौधरी जी, इनको जनता का कितना भरपूर प्यार मिल रहा और जनता इनको कितने भारी बहुमत से विधानसभा में भेजने का काम करेगी।
मैं आपके चैनल का धन्यवाद करता हूँ। मैं आपको एक बात बता देना चाहता हूँ, यहाँ की जनता ने अपना मन बना लिया है, क्योंकि रविंद्र सिंह पनियाला जी अपने एक पद पर रहे यहाँ जिला सहकारी बैंक के, यहाँ किस यहाँ के किसान को इतना लाभ दिया आज तक किसी चेयरमैन ने नहीं दिया। तो जनता ने और किसान, यहाँ के किसान ने और मजदूर ने एक अपना मन बना लिया कि जब पद पर आकर 40 से 45 परसेंट इन लोगों को छूट दिलवाई, मतलब इनके जो लोगों पर जो अपने कर्ज निकाल रखा था उन पर चालीस पैंतालीस परसेंट छूट दिलवाई। तो यहाँ की जनता ने मन बना लिया कि अब की बार जनता का प्यार रविंद्र सिंह पनियाला को पूरा मिल रहा है। और मैं तो जब से मैंने अपना जीवन शुरू किया, इन्हीं से अपना जीवन शुरू किया और इन्हीं के साथ में अपना जीवन आखिरी तक मेरा तो जीवन इनके साथ में रहेगा।
आज हम खानपुर विधानसभा थे, विधानसभा में थे, हमारे साथ में थे बसपा प्रत्याशी चौधरी रविंद्र पनियाला जी, इनसे भी हमने जाना है और कुछ हमारे साथ में और भी हैं, इनसे भी जानना चाहेंगे कि जो खानपुर विधानसभा में है उस खानपुर विधानसभा के जो बसपा प्रत्याशी हैं उनको जनता का जो प्यार है वो किस तरह से मिल रहा है और जो और प्रत्याशी है उनसे कहीं चुनौती भी मिलनी है या नहीं, ये तो जनता का मूड ही है, जनता ही बताएगी, क्योंकि आने वाला चौदह फरवरी का दिन होगा तो सभी उस घड़ी का भी इंतजार कर रहे हैं और जानना चाहेंगे। आपका नाम?
मेरा नाम परवीन चौधरी है, मैं अशोकनगर से आता हूँ, परवीन चौधरी।
जी चौधरी जी।
और मैं यही आपके चैनल के माध्यम से ये कहना चाहता हूँ कि इस बार बहुजन समाज पार्टी के टिकट पर जो हमारे भाई रविंद्र पनियाला जी लड़ रहे हैं, इन्हीं की लहर है पूरे खानपुर विधानसभा में, एक तरफा इन्हीं की लहर है। और इनके सामने अभी तक कोई प्रत्याशी टिक नहीं रहा है। जो पुराने प्रत्याशी उन लोगों का बहुत ज़्यादा विरोध है। और इस बार हमारे भाई रविंद्र पनियाला जी को जो हाथी का चुनाव चिन्ह है, इन पर लड़ रहे हैं। और इस बार इनको सरदार, जाट, गुज्जर और अपने जो यहाँ पे सैनी समाज है, चौहान समाज है, सभी का एक तरफा प्यार मिल रहा है। और बहुत अच्छे मार्जिन से, कम से कम पच्चीस हज़ार के मार्जिन से इस बार ये जीत रहे हैं। और बहुजन समाज पार्टी बहुत अच्छे मार्जिन से जीत कर विधानसभा में जा रही है। आप सबसे भी आपके चैनल से माध्यम से मेरा यही अनुरोध है कि सभी बिरादरियाँ इस बार हाथी के चुनाव चिन्ह को वोट देकर भाई रविंद्र पनियाल जी को विजयी बनाए। जय हिंद।
हम खानपुर विधानसभा में थे, जहां से बसपा प्रत्याशी चौधरी रविंद्र पनियाला जी हैं और उनके साथ में उनके समर्थक भी थे। उनका साफ तौर पर कहना है कि जो 2022 का चुनाव है, बसपा प्रत्याशी के सामने कोई भी चुनौती नहीं है। अब यह तो देखना होगा कि जो 14 फरवरी का दिन होगा वो तो आने वाला समय ही तय कर पाएगा, जिससे कि क्षेत्र की जनता है उनका साफ तौर पर कहना है कि जो बसपा प्रत्याशी है उसके लिए कोई चुनौती नहीं है।
लक्सर से Praveen Saini, news world India.
उत्तराखंड में विधानसभा चुनाव की तारीखें घोषित हो चुकी हैं। सभी राजनीतिक दल चुनाव की तैयारियों में जुटे हुए हैं। चुनावों में असामाजिक तत्वों की गतिविधियां भी बढ़ जाती हैं। उसको देखते हुए पुलिस प्रशासन भी सतर्क हो गया है। मंगलौर के नारसन बॉर्डर पर पुलिस बल तैनात है। दिन रात बाहरी राज्यों से आने वाले वाहनों की सघन जांच की जा रही है ताकि कोई संदिग्ध उत्तराखंड में प्रवेश न करे। हरिद्वार के एसएसपी डॉक्टर योगेंद्र सिंह रावत मंगलौर के नारसन बॉर्डर पर पहुंचे और औचक निरीक्षण किया। पुलिस अधिकारियों को जरूरी दिशा निर्देश भी दिए गए हैं।
जैसा कि आपको पता है, चुनाव बिल्कुल अब सिर पे ही आ गया है और नामांकन भी अब शुरू होने वाले हैं, जैसा कि आप जानते हैं। ऐसे में चुनाव में किसी भी प्रकार की ऐसी गतिविधियां ना हो जो कि अवांछित हैं। इसमें किसी प्रकार के आ, पैसे का या शराब का या इस प्रकार की जो चीज़ें होती हैं जो कि मतदाताओं को प्रभावित कर सकती हैं, उनको रोका जाना बहुत आवश्यक होता है। और इसी दृष्टिकोण से यहाँ पर आप जैसे देख रहे हैं, यहाँ पर बॉर्डर पर चेकिंग हो रही है पुलिस की।
तो फिलहाल के लिए इस बुलेटिन में इतना ही। बाकी देश और दुनिया की तमाम बड़ी खबरों को देखने के लिए आप बने रहिएगा News World India के साथ। शुक्रिया।